जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम। साथियों, पटवारी स्पेशल क्लास जिसमें साइंस के बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आपको पूछे जाना है और एक अच्छा पोर्शन है आप सभी लोगों के लिए। तो साथियों, पटवारी की स्पेशल क्लास आप सभी लोगों के लिए स्टार्ट है। साइंस में अभी आपको करवा रहा हूँ। साइंस में अभी जो है पोषण एवं न्यूट्रिशन धीरे धीरे पहले हम लोग जो है बायोलॉजी को कंप्लीट करेंगे, देन उसके बाद फिजिक्स और फिर उसके बाद केमिस्ट्री। साथियों, हो सके तो आप लोग जो है हमसे लाइव भी जुड़िएगा। जल्द ही आप सभी के समक्ष मैं लाइव भी आने वाला हूं और लाइव हमसे जुड़कर एक अच्छी से अच्छी प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हैं, एक अच्छे से अच्छा मार्क्स भी आप लोग हासिल कर सकते हैं। तो ये हमारी क्लास नंबर सिक्स है और लगातार मैं आपको जो है क्लासेस प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। एक पार्ट पोषण का हो चुका है, अब ये सेकंड पार्ट है और पार्ट थर्ड भी आएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये वही क्वेश्चन है जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और लगातार ये एग्ज़ाम में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन आप सभी के लिए। आपने देखिए, आप जहाँ से भी पढ़ रहे हो वॉटेवर, परंतु जो हम प्रीवियस ईयर में पेपर हमने दिया है वो हमें पढ़ना आवश्यक है क्योंकि उस पर ही डिपेंड या वो कोई भी एग्ज़ाम में हो पूछे जाते हैं। तो चलिए देखिए, आज का पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ तक छोड़ दिया था, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। <clears throat> प्रोडो में चार प्रकार के दांत हैं। कितने? प्रोडो में चार प्रकार के दांत हैं। इन जो है चारों में नुकीला एक मूला वा, एक मूल वाला दांत खालिस्तान कहलाता है। चवर्णक, अग्रचवर्णक, रदनक या फिर आपका कृदनक। तो साथियों नोट करना, हम लोग इसे कहते हैं रदनक। ठीक है, ये चारों के चारों पार्ट होते हैं, incisor, canine, molar, premolar. Okay, चलिए देखिए, यह सारा कुछ आपके समक्ष मैंने लाया है। देखिए, केनाइन भोजन जो होता है उसको चीरने और फाड़ने के कार्य में कौन आता है? आपका केनाइन। बात करें केनाइन जिसे कि हम लोग रदनक ही कहते हैं। फिर इंसीजर, यह भोजन को काटने का काम करता है। और मोलर और प्रीमोलर क्या कहते हैं? ये भोजन को चबाने के काम में आते हैं। ओके, चलिए, हाथी के ऊपर इंसाइजर के मुख से बाहर निकलता है जिसे कि जो है टॉस्क कहते हैं। ठीक है, ये जो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, पर ये सारे ऊपर वाले फैक्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि आपको दांतों का वर्क भी पता होना चाहिए कि किस कौन सा वर्क कहा करता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित एंजाइमों में से निम्नलिखित एंजाइमों में से कौन सा सामान्यतः वयस्क मनुष्यों में विद्यमान नहीं है?
आपका रेनिन, पेप्सिन, ट्रिप्सिन या फिर एमाइलेज। तो साथियों नोट करना, जो रेनिन है, ठीक है साथियों, जो रेनिन है यह एंजाइम वयस्कों में नहीं पाया जाता है। ठीक है, वयस्क मनुष्य में जो है रेनिन नहीं पाया जाता है, जिसके कारण दूध पचाने में काफ़ी कठिनाई होती है। ठीक है, दूध पचाने में काफ़ी कठिनाई कब होती है? जब रेनिन नहीं होता, क्योंकि रेनिन क्या करता है, दूध का पाचन करता है। ठीक है, जो रेनिन एंजाइम है यह जो है इसमें जो है ये क्या करता है, प्रोटीन को जो है कैल्शियम पार जो है यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, ठीक है बच्चा, कैल्शियम पारा कैसिनेट में बदल देता है। ठीक है, इसलिए ये आपको ध्यान रखना अच्छा क्वेश्चन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, लार में प्रकृति होती है, तो लाल की प्रकृति की सॉरी लार की प्रकृति की बात करें तो वो होती है आपकी अम्लीय। कैसी होती है साथियों? अम्लीय होती है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपके राइट आंसर की बात करें, आपने A is a right answer. Okay चलिए, अगर आपसे पूछा जाता है कि इसका पीएच कितना होगा तो पीएच भी देखा, अगर अम्लीय बात करें क्षारीय होता तो सात से अबव होता, पर परंतु जो है अम्लीय है तो 6.8 है। ठीक है बच्चा, कितना है? 6.8 है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर ध्यान दीजिएगा। बोला गया है कि पाचन क्रिया में, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्न में से किस पदार्थ में बदल देते हैं या बदलता है। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, वसा अम्ल, ग्लूकोज, एमिनो अम्ल या फिर आपका माल्टोज। तो साथियों नोट करना, एमिनो अम्ल इज अ राइट आंसर. क्या होगा? एमिनो अम्ल, अगर आप सभी का ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, ठीक है, क्या होगा साथियों, अगर आप सभी लोगों ने, सभी बंधुओं ने ऑप्शन नंबर सी लगाया है एमिनो अम्ल, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित रूप से संग, संग्रहित होता है, चीनी, स्टार्च, ग्लूकोज, ग्लाइकोजन। तो आप लोग आंसर कर सकते थे कि मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज के रूप में संचित होता है। किस रूप में? ग्लूकोज के रूप में। C six H twelve O six, C six H twelve O six, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब देखिए ध्यान दीजिएगा, ठीक है साथियों, अगर आपसे पूछा जाता है कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट स्टार्च के रूप में संचित होता है, ठीक है, मानव में तो ग्लूकोज के रूप में होता है, सॉरी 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 ग्लूकोज नहीं साथियों, ग्लाइकोजन के रूप में, सॉरी ग्लूकोज मैंने कहा, ग्लूकोज नहीं होगा, ग्लाइकोजन होगा, ठीक है, क्या होगा, ग्लाइकोजन के रूप में होता है। और बात करें पौधे में तो पौधे में आपका स्टार्च के रूप में होता है। तो दोनों चीज़ें हमें ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे देखिएगा, बोला गया है कि चर्बी को हजम करने में पित्त द्रव सहायता करता है, वह स्रावित होता है। श्लेष आपका श्लेष्मीय से, पेट से, अग्नाशय से, या फिर आपका जिगर, जिसे हम लोग कहेंगे तो बिल्कुल यह लीवर से, जिगर को हम लोग क्या कहते हैं, लीवर कहते हैं, ठीक है। लीवर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिएगा आगे बढ़ते, लीवर में ही बाइल जूस जो पित्त रस है का निर्माण होता है और ये भोजन को क्या करता है, क्षारीय कर देता है। तो बाइल जूस की प्रकृति कैसी होती है, तो साथियों क्षारीय होती है। कैसी होती है, क्षारीय होती है। आगे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, पित्त रस में जल, खनिज लवण, सोडियम ग्लाइकोलेट, सोडियम आपका टेरोकेज, ये सब कुछ जो है पाए जाते हैं, ये हमें ध्यान रखना है। चलिएगा आगे चलते हैं। पीडीएफ के लिए पीडीएफ कहाँ मिलेगी सर, पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, तो साथियों हमारा टेलीग्राम ग्रुप यहाँ पर लिंक दे रखा है, Samadhanstudy. क्या नाम है सर जी, जो आपका चैनल का नाम है वही आपके टेलीग्राम ग्रुप का नाम है। आज ही जाइएगा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा और वहाँ से आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। और साथियों आप सभी के लिए एक पुनः जो है गुड न्यूज़ मान के चलिएगा, आपके लिए मैं टेस्ट स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट मिलेंगे आपको टेलीग्राम पर ही, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी अमाउंट पे नहीं करना है। आप लोग क्लासेस लगाइए, टेस्ट लगाइए साथियों, बहुत बहुत बेनिफिट मिलेगा आपको। जैसे पटवारी है, एमपी की जितनी भी एग्ज़ाम है, आप वहाँ पर अच्छा स्कोर कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। बोला क्या गया है कि सामान्य व्यक्ति में, सामान्य व्यक्ति में 10 मिलीलीटर रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर किसके बीच रहता है। तो कोलेस्ट्रॉल स्तर की बात करें तो ये 100 से लेकर 150 मिलीग्राम तक होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट पर आते हैं, ध्यान दीजिएगा। बोला गया है कि पौधे जो अपना खाद्य बना सकते हैं, पौधे जो अपना खाद्य बना सकते हैं कहलाते हैं आपका ऑटोट्रॉफ्स या फिर आपका हेट्रोट्रॉफ्स या फिर आपका सेफ्रोफाइट्स या फिर आपका पैरासाइट। तो ध्यान दीजिएगा, पौधे जो अपना खाद्य बना सकते हैं उसे हम लोग क्या कहेंगे, आपका ऑटोट्रॉफ। क्या कहेंगे साथियों, ऑटोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ का हिंदी मीनिंग आपको पता होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बच्चे बोलते हैं कि सर हमें समझ भी नहीं आता है। तो आपने स्वपोषी सुना होगा, क्या सुना होगा, स्वपोषी। तो यही होता है स्वपोषी। तो राइट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर ये स्वपोषी इसका राइट आंसर, जिसमें पेड़ पौधे जो हरे पेड़ पौधे हैं वो आएंगे। चलिए, वैसे जो अपना भोजन क्या करता है, दूसरे जीवों पर आश्रित रहते हैं, उसे क्या कहते हैं, परपोषी। और यहाँ पर आपको हेट्रोट्रॉप्स दिया था, क्या दिया था, हेट्रोट्रॉप्स। तो ये चीज़ें हमें ध्यान रखना है। जैसे कि मनुष्य है, खरगोश है, हिरण है, ये किसके अंतर्गत आएंगे, ये सारे के सारे आएंगे आपके हेट्रोट्रॉप्स के अंतर्गत आएंगे। तो इतनी चीज़ें हमें ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन और चार पाँच उसके फैक्ट। तो साथियों इससे आपका क्या है, बेसिक बहुत क्लियर होने वाला है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा लार, ठीक है, सलाइवरी का लाभ नहीं है। क्या बोला है? लार का लाभ नहीं है, ये हमसे बोला गया है। यह निगलने में मदद करता है और यह शरीर में आरबीसी में वृद्धि करता है। भाई साहब आरबीसी का इससे रिलेशन तो है नहीं, तो गलत तो भाई साहब आरबीसी से ये जो वृद्धि करता है ये नहीं है। यह मुख तथा दांतों को साफ करती है, बिल्कुल सही है। और यह जो है होठ, जो आपका होठों तथा जिन्हा की गति को अनुकूल बनाकर बोलने में मदद करती है। जी हाँ साथियों, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग कि बी ही आपका गलत आंसर होगा। साथियों जल्द ही मैं आपके समक्ष लाइव आने वाला हूँ, तो आप लोग जो है नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपना टाइम ज़रूर बता दीजिएगा कि साथियों आप लोग जो है मॉर्निंग में या इवनिंग में, हम दो ही टाइम में क्लास आपकी लेंगे, या तो मॉर्निंग में या तो इवनिंग में। ओके, सॉरी मॉर्निंग या फिर आपका नाइट में, मॉर्निंग इवनिंग नहीं, मॉर्निंग और नाइट दो सेशन स्लॉट आपके लिए बुक करते हैं और दोनों टाइम क्लासेस लेते हैं। एंजाइम होते हैं, एंजाइम की बात करें तो एंजाइम सूक्ष्म जीव है, प्रोटीन है, या फिर आपका अकार्बनिक यौगिक है, या फिर जो है आपके जो है आपका फफूंदी है, बताइए। तो साथियों प्रोटीन होते हैं एंजाइम। क्या होते हैं? सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं, परंतु सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं। मैंने आपको इसके पहले बता चुका है कि आपको अगर ध्यान होगा तो आप लोग बिल्कुल सही कर सकते थे। आगे आइएगा, बोला गया है कि यकृत कई कार्य करता है, जिसमें से एक कार्य क्या होता है। यकृत काफ़ी सारे वर्क करता है, काफ़ी सारे कार्य करता है, जिसमें से एक कार्य कौन सा होने वाला है? ऊतक लयन, या फिर आपका प्रोटीन का पाचन, या फिर आपका ग्लाइकोजनोत्पत्ति, या फिर होगा आपका लवण संतुलन बनाए रखना। तो साथियों नोट करना क्या होगा, ग्लाइकोजन उत्पत्ति, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। क्या होगा, is right answer option number C सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सर्प में विषदंत, ठीक है, कौन सा है? सर्प में विषदंत कौन सा है? तो आप लोग आंसर कर सकते हैं जिह्वादंत, जो आपकी जीभ में आपने सांप को देखा होगा, ये बोला है कि सांप में जो जहर होता है वह कहाँ होता है, तो उसके जीभ में होता है, उसके जिन्ना में होता है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए मज़ा आ रहा है, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। यकृत में जो है यूरिया का संश्लेषण होता है, क्वेश्चन क्या बोला है साथियों, हिंदी भी आप सभी लोगों के स्टार्ट हो रही है हमारे संविधान Samadhanstudy चैनल जो है टू पर। तो देखिए यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है नाइट्रोजन चक्र द्वारा, क्रेब्स चक्र द्वारा, या फिर आपका ग्लाइकोलिसिस तथा द्वारा, या फिर आपका आर्निथिस चक्र के द्वारा। तो आंसर आप लोग कर सकते हैं, क्या आंसर हो सकता है? तो ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या होगा? ऑर्निथिन चक्र के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा, डी करेक्ट होगा। और इसमें क्या होता है, यकृत यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है। ओके, चलिए आगे चलते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बोला गया है कि जंतुओं में कौन सा अंग वसा को जो है तोड़कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है।
ये आपका वृक्क होगा, हृदय होगा, फेफड़े होगा या फिर आपका यकृत, आपका लीवर होगा। तो जी हाँ साथियों, आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ये आपको नोट करके रखना है कि यकृत जंतुओं में वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष है कि अमीबा अपना आहार किस प्रक्रिया से संग्रहण करता है? क्या बोला है? अमीबा अपना आहार किस प्रक्रिया से संग्रहण करता है? ऑप्शन नंबर ए देखिएगा क्या है। ऑप्शन ए की बात करें तो आपका एंडोसाइटोसिस, बात करें बी की तो जीव द्रव्य जीव द्रव्य कुंचन, बात करें सी की हेक्सोसाइटोसिस और जो है आपका एंडोसाइटोसिस, और बात करें डी की हेक्सोसाइटोसिस। तो आप लोग आंसर कर सकते थे क्या साथियों? ऑप्शन नंबर सी। क्या कर सकते थे? ऑप्शन नंबर सी जीव द्रव्य कुंचन आपका राइट आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए तो साथियों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है? तो मनुष्य जब आप लोग रोटी खाते हैं, रोटी को चबाते हैं तो आप में मिठास की स्वाद क्यों आती है? कार्बोहाइड्रेट शर्करा में परि कार्बोहाइड्रेट शक्कर में परिवर्तित हो जाता है जिसे शर्करा कहते हैं। तो साथियों ये आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। शक्कर मतलब क्या होती है आपका? ग्लूकोज। ओके, राइट आंसर क्या होगा? ए आपका करेक्ट आंसर है। क्या होगा साथियों? ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। बोला है पित्त स्रावित होता है। क्वेश्चन क्या बोला है? क्वेश्चन पित्त स्रावित होता है। तो क्या अभी मैंने थोड़ी देर पहले नहीं बताया कि आपको लिवर से प्रवाहित होता है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। प्रकृति मैंने बता दिया है, क्षारीय होती है। और अगर आपसे बोला जाए कि भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ होता है, तो छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन्स में होता है। ऑप्शन जो है आप लोग लगा सकते थे छोटी आंत। चलिए देखिए, भोजन का पाचन निम्न अंग से प्रारंभ हो जाता है। तो कहाँ से जो है, तो मुख से आपको पता है कि भोजन का पाचन मुख गुहा से ही जो है प्रारंभ हो जाता है। ओके, सलाइवरी ग्लैंड पाई जाती है कहाँ पर? मुख गुहा में। तो ये ध्यान रखना, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है साथियों, बेहतरीन से सेशन है और आप लोग जो है लगातार Samadhanstudy के साथ जुड़कर एक अपनी अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। चलिए आगे देखिएगा, नेक्स्ट की बात करें, बोला क्या गया है कि प्रचुरतम मात्रा में, प्रचुरतम मात्रा में खाद्य प्रोटीन में दो ज्ञात स्रोत निम्न में से कौन से हैं? तो आप लोग बता सकते थे है आप मांस और अंडे, कुछ शैवाल और आपका अनुरूप सूक्ष्मजीव, सोयाबीन और मूंगफली या दूध और पत्तेदार सब्जी। तो साथियों नोट करिएगा, राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सोयाबीन और मूंगफली। क्या होगा? सी आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा।
आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, लार किसके पाचन में सहायक होता है? लार किसके पाचन में सहायक होता है? प्रोटीन, स्टार्च या फिर आपका फाइबर या फिर वसा। तो आंसर देखिए क्या हो सकता है। लार किसके पाचन में सहायक होता है? तो साथियों लार की बात करें तो स्टार्च के पाचन के लिए सहायक होता है। क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। प्रोटीन के पाचन आमाशय से शुरू हो जाता है। प्रोटीन का पाचन कहाँ से शुरू हो जाता है? तो आमाशय से प्रोटीन का पाचन शुरू हो जाता है। वसा के पाचन कहाँ से स्टार्ट होता है? तो मुख गुहा से प्रारंभ हो जाता है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है, बहुत ही अच्छे कंसेप्ट आप सभी के लिए है। आगे बोला गया है कि आहार में लवण का मुख्य उपयोग है। आहार में लवण का मुख्य उपयोग है। तो देखिए, जल में भोजन को कणों की विलेयता को बढ़ाना, भोजन को भोजन के पाचन के लिए अवक्षेपित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना, या फिर आपका जो है पकाने की क्रिया को सरल बनाना, भोजन का को स्वाद बनाना, मतलब उसे स्वादिष्ट बनाना। तो आहार में जो लवण का मुख्य उपयोग की बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए साथियों कि भोजन के पाचन के लिए आपका अपेक्षित हाइड्रोक्लोरिक एसिड लघु मात्रा में पैदा करना। तो साथियों आपका राइट आंसर बी बन जाएगा। ओके, चलिए ये क्वेश्चन तो आप सभी बताएंगे कि निम्न में से कौन सा पशु आपका रुधिराहारी होता है? फल मक्खी, घरेलू मक्खी, मच्छर या फिर घेंगा होगा। तो मच्छर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, मॉस्किटोज, मच्छर इज राइट आंसर। चलिए, वैसे पशु जिनका आहार जो होता है ब्लड होता है उसे रुधिर आहारी कहते हैं। समझ गए? समझ गए साथियों कि आपका रुधिराहारी किसे कहा जाता है? जो आपका खून चूसते हैं, जैसे कि सरकार। चलिए देखिए, जीवित संसार में सबसे प्रचुर एंजाइम है। जीवित संसार में सबसे प्रचुर एंजाइम है रूबिस्को या फिर आपका आपका इन्वर्टेंस या फिर आपका डीएनए या फिर आपका जाइमेज। तो देखिएगा आप करेक्ट आंसर की बात करें, रूबिस्को is the right answer. क्या होगा अगर आप सभी लोगों का राइट आंसर आ रहा है रूबिस्को, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जीवित संसार में सबसे प्रचुर एंजाइम रूबिस्को होता है और यह जो है हर प्रकाश संश्लेषी जो है क्या होता है जीवों में मौजूद होता है। तो चलिएगा आगे चलते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। बोला गया है कि पुतिजीवी, ठीक है बच्चा, पुतिजीवी वे जीव होते हैं जो आहार के लिए निर्भर होते हैं। तो क्या आंसर हो सकता है? ठीक है, तो जीवित पादपों पर या फिर आपका जीवित जंतुओं पर या फिर आपका मृत जो है और क्षय मान सामग्री पर। जी हाँ साथियों, सी बिल्कुल करेक्ट बोला गया है कि मृत और क्षयमान सामग्री पर। सी आंसर बिल्कुल करेक्ट होने वाला है। क्या होगा? C is a correct answer. आमाशय ग्रंथियों की पेप्सिन स्रावित कोशिकाएं होती है। आमाशय ग्रंथियों के पेप्सिन स्रावित ग्रंथियां होती है। अम्ल कोशिकाएं या फिर आपका भित्तीय कोशिकाएं, मुख्य कोशिकाएं या फिर आपका कलश कोशिकाएं। तो साथियों नोट करना, राइट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन नंबर सी क्या होगा? मुख्य कोशिकाएं, मुख्य कोशिकाएं, option number C correct answer होगा। चलिए नेक्स्ट की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त को शुद्ध करता है? तो रक्त को शुद्ध करता है और जो है किसे? ग्लूकोज को ग्लाइकोज में, ग्लूकोजन को ग्लाइको, जो है ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। तो ये किसका काम है? लीवर का काम है। किसका कार्य काम है साथियों? लीवर का वर्क है, लीवर इसका करेक्ट आंसर होगा। ओके, बहुत शानदार। चलिए, मनुष्य में फेफड़ों की संख्या कितनी होती है? दो होती है। लंग्स कितने होते हैं? दो होते हैं। किडनी कितनी होती है? दो होती है। तिल्ली को क्या कहते हैं? आपका ब्लड बैंक कहा जाता है। चलिए, बिना एंजाइम वाला पाचक रस है, बिना एंजाइम वाला पाचक रस है तो आंत्र रस है, आमाशय रस है, पित्त है या फिर आपका लार है। तो साथियों क्या आंसर हो सकता है? तो साथियों जिन भी बंधुओं का राइट आंसर होगा पित्त, ठीक है, बाइल जूस, तो बिल्कुल सही आंसर होगा। बिना एंजाइम वाला पाचक रस की बात करें तो बाइल जूस होता है जो लीवर से स्रावित हो जाता है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बोला गया है कि रसधानी किस में यूरिया बनाता है। सा-, साथियों आपके लिए शिद्दत से सारी क्लासेस, आ, जो है स्टार्ट है और साइंस एक ऐसा पोर्शन है जिसमें आप लोग अच्छे से, अ, मार्क्स अचीव कर सकते हैं, मतलब गलती चा-, होने के चांसेस बहुत कम है। ओके, जैसे कि मैथ्स में आपसे गलतियाँ हो सकती है, रीजनिंग आपसे काफ़ी बच्चे हैं जो रीजनिंग मैथ्स नहीं एफर्ट कर पाते, तो आप लोग जो है, अ, जो जीके वाला पोर्शन है जैसे कि साइंस है, कंप्यूटर है, आपका जो है करंट है, इनमें आप लोग अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। चलिए, रसधानी इनमें, अ, जो है इसमें यूरिया बनाती है, तो रसधानी की बात करें तो क्या होगा बताइए। तो चलिएगा साथियों, अगर आपका लीवर है बिल्कुल सही आंसर है, क्या होगा? लीवर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। किडनी में यूरिया क्या है? छन जाता है। किडनी में क्या होता है? यूरिया भी छन जाता है। यकृत शरीर के ताप को नियंत्रित करके रखता है, बिल्कुल सही बोल रहा है, ठीक है। अब बात करें लीवर की तो विटामिन के का निर्माण कहाँ होता है? लीवर में होता है। मनुष्य का मुख्य उत्सर्जी अंग क्या है? आपका जो है किडनी होता है। और आपका जो वृक्क किडनी की बाहरी आवरण जो है प्रोटीनो, प्रोटीन्यूम भी जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोला गया है कि इलियम किसका भाग होता है? आपका श्रोणी मेखला का होता है, जी हाँ बिल्कुल नहीं, तो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन का तो होगा ही होगा फिर, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा कि जो इलियम होता है छोटी आंत का भाग होता है। और ड्यूडेनम तथा आपका जेजिनम, ठीक है, ड्यूडेनम और जेजिनम क्या होता है, ये भी आपका छोटी आंत का ही भाग होता है, तो ये ध्यान रखना है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। बोला गया है कि दूध का जो है धवल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो साथियों एक आप सभी लोगों के लिए होमवर्क है, प्यारा सा शानदार सा होमवर्क आप सभी साथियों के लिए। अब बचे वाले जो क्वेश्चन है तो कल इसका टॉपिक हम लोग समाप्त करने वाले हैं। I hope आप लोग इसका होमवर्क का आंसर तो ज़रूर कमेंट्स करेंगे ताकि हमें भी पता चल सके कि Samadhanstudy से इस बार कितना बच्चा पटवारी में साइंस में बहुत ही अच्छे मार्क्स ला पाएगा। तो चलिएगा मिलते हैं नए सेशन में नई क्लास में, और आपको लगातार अब आपके समक्ष लाइव भी क्लास मिलने वाली है, यही क्लास जल्द ही लाइव आपके समक्ष आने वाली है। तो आप लोग जो है जो भी नए बच्चे जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप जो है एक अच्छे, ठीक है बच्चा, अच्छे कंटेंट, जो एक कंटेंट आप ढूंढ लीजिएगा, आपको नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, और टेस्ट भी आपको शाम को टेस्ट भी मिलना है Samadhanstudy पर ही, तो आप लोग ज़रूर टेस्ट भी लगा सकते हैं। जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम।